आप देख रहे हैं BHBC News नमस्वार BHBC News में आपका स्वागत है मेरा नाम है विपिन विबाग भारत का तीसरा लूनर मिशन चंद्रियान तीन सफलता पूरवक चांद की जमीन पर कदम रख चुका है चांद के दक्षन धुरुप पर चंद्रियान तीन पहुंचते ही भारत ने स्वाने में थियासर दिया है इसका पूरा शुरे जाता है हमारे देश के वेग्यानिकों को जिनों ने दिन रात एक करके इस मिशन को सफल बनाने में अपनी जी जान लगा दी इसी वीच राजिस्तान के पूर बिटी सीम सचिन पाइलेट ने देश वासियों को गड़ाय दिया और अपने एक्स एकाउंट से ट्वीट किया है सचिन पाइलेट ने साल 1960 के राकेट लाउंच से पहले की एक तस्वीर पुस्ट की है जिसमें इसरोख साइंटिस्ट रोकिट के पाइलेट को साइकल पर ले जा रहे हैं इस तस्वीर के साथ सचिन पाइलेट ने लिखा है कि भारत ने रखाट चांद पर कडम अंतरिक्ष के शेत्र में रचास्षोने मिध्यास चंद्रियान तीन के चंद्रमा की सते पर सौफ्ट लेंडिंग सफलता पूरुबक होने पर देश वासियं को हार्टिक बढ़ाई ये देश को गौरवानवित करने वाला पल है मैं इसरोख समस्त वग्यानिकों को सुबकामना देता हूँ आप सभी के वर्षों का परिश्रम आज सफल हुआ चंद्रियान की सफल लेंडिंग पर सीम के हलो तरह देश को बढ़ाई देते हुए लिखाएगी नव इसपर्स दीपतम आखिरकार इसरों के प्रवुद वग्यानिकों की वर्षों की मेहनत से वह एत्यासिक पल आ गया जिसके लिए पूरा देश प्राठना वे इंतिजार कर रहा था चंद्रियान तीन की काम्यावी के लिए टीन के सभी वग्यानिकों हार्दिक बढ़ाई वेश विस्तरबा देश को मिली ये अवुद पूर सफलता वेज्यानिकों के अथक परिश्रम एवम नहरू जी वे इंद्रा जी की अंत्रिक्ष अनुसंदान के प्रती दूर दर्शिता का प्रेनाम है आजादी के कुछ वर्सों के बाद ही अंत्रिक्ष अनुसंदान के लिए संस्थान बनाने से आज भारत वेश्विक अंत्रिक्ष शक्ती बन गया है अभी के लिए सिरु इतना ही नमश्का